हलो फ्रेंट्स वेलकम बाक टू माइ चैनल आज हम बनाने जा रहे हैं यह मैंने बताओंगी आप बतेए यह किसकी सब्जी है हर रोज हम यह चीज खाते हैं हमने आज इसकी सब्जी बनाई है आप कैस करिये मैंने बताओंगी ठीक है अगर आपने मेरी चैनल को कर ले और बैल आइकन को भी ज़र प्रस करें जिससे की हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए ये है केले की सबजी केले की सबजी खाना में पौधी डीज़ी लगती है चलिए हम एजी तरीके से बनाते हैं हमने यहाँ पे दो केले ले लिए है हम कच्छे केले को भी यूज़ कर सकते है और पके को भी यूज़ कर सकते है यह आपके सबसे यूज़ कर सकते है हम इस तरह से मोटे मोटे कट करने है पतले कट नहीं करने है इस तरह से दोनों केले को हम मोटे मोटे कट कर लेंगे अगर घर में कोई सबजी ना हो तो हम सोचते है क्या खाने मे बनाई क्या खाने में बनाई पर केले तो आसानी जाते हो घर में भी आजिर होते है तो हम फट से केले के सब्ची बनाते हो अर्ब want he तील गरम हो जाए उसके बाद इसमें हमें राइ, हिंग, सब कुछ डालना है और उसके बाद हमें मसाला रेडी करना है कटोरी में यह मसाला हम आधी बाद है लाया सक्राथ में राइ मासाला पकाना ही एक बाथ है वर्णा के लिए की सबचेत बहुत आसानी से बन जाती है रात में सभी को एकी क्वेशन होता है कि रात में कौन सी सबची बनाए ये केले के सबची बहुती टीश्टी लगती है और वच्छों भी आज़ानी से खा लेते हैं हम इसतरे से मसाला एकदम पका लेगे आप देख सकते हैं हमारा मसाला पक गया है तेल अलग हो गया है उसके बाद चो केले हमने कट करके रखेते हो इसमें हमें डाल देंगे सारे केले हमने डाल दिये है सारा कुछ हम अच्छे से मिक्स कर लेगे केले पकने में कोई देर नहीं लगती दो मिनिट में अच्छे से पक जाते हैं इसलिए मसाला ही पहले पकाना है अच्छे से सारा कुछ मिक्स हो गया है हम उपर से तनिया पावडर डालेगे और सारा कुछ अच्छे से मिक्स कर लेगे आप देख सकते हैं कितनी टीस्टी हमारी सपची लग रही है खाने में तो कितनी टीस्टी होगी हम उपर से गार्णिश कर लेगे और येंडर से ये आप्शनल है आपको पसंद हो तो आप ढाल सकते है हम सर्विंग प्लेट में ले लेगे ये केले की सबजी हम रोटी, फुलका या पराठे के साथ खा सकते हैं बहुत ही टीस्टी लगती है, खाने में और कुछ ना हो तो भी हम बहुत ही मन्स दिखाते है कोरेंडर से गार्णिश कर लेगे ये देखिए फ्रेंज हमारी केले की सबजी रेडी है आपको ये रेसिपी कैसी लगी? मुझे कमेंट करकर जरूर बताइएगा मिलता है नई रेसिपी लेके तल दान, बब बाई